नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको रिंग थ्योरी की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे Euclidean domain के बारे में। पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे और फिर कुछ एग्जाम्पल भी करेंगे। तो डेफिनेशन हमारी किस तरह से कि a commutative ring with unity without zero divisor D. Basically ये जो हमारा बोल रहा है ये हमारी डेफिनेशन है इंटीग्रल डोमेन की। तो यहाँ पर हम इसको इस तरह से भी पढ़ सकते हैं यहाँ तक कि a integral domain is said to be Euclidean domain if there exist D. ये हमारा एक फंक्शन डिफाइन किया जाएगा डी माइनस सिंगलटन ज़ीरो यानी नॉन ज़ीरो डी पर। डी हमारा इंटीग्रल डोमेन है, इससे ज़ीरो एलिमेंट निकाल दिया। और कहाँ तक, पॉजिटिव इंटीजर। यहाँ पे ये हमारा सेट ऑफ नेचुरल नंबर है, इसमें हमने ज़ीरो ऐड कर दिया। सच that पहली कंडीशन क्या सेटिस्फाई करे कि डी ए इंटू बी ये ग्रेटर देन इक्वल टू होना चाहिए डी ए से भी और डी बी से भी। यहाँ पे ये कॉमा लगा, ये इंटू नहीं है, कॉमा है, ठीक है। डी ए बी जो है वो ग्रेटर इक्वल होगा D A comma D B से। दूसरी कंडीशन क्या है कि for any A comma B belongs to D there exist Q comma R belongs to D such that A is equals to B Q plus R where R where D R less than D B और आर इज इक्वल्स टू ज़ीरो. यानी यहाँ पर ये आर ये जो है या तो ज़ीरो हो या फिर ये कंडीशन सेटिस्फाई करें, तो इसको हम बोलेंगे डी को Euclidean domain, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे एक फंक्शन हमें ढूंढना है जो ये दो कंडीशन सेटिस्फाई करें। एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल हमने दो लिए हैं, एक z है और एक Z I are Euclidean domain. तो सोल्यूशन देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखो हमने एक फंक्शन डिफाइन किया d कहाँ से कहाँ, z माइनस ज़ीरो से n यूनियन सिंगलटन ज़ीरो। और किस तरह से डिफाइन किया, D N is equals to mod N, mod N से डिफाइन किया हमने। अब यहाँ पे देखो for any m comma n belongs to Z minus singleton zero mod m into n greater than equals to mod m comma mod n. ये होता है हमेशा। देखो ऐसे है, जैसे अगर हमने m ले लिया कोई भी टू या यहाँ पे n ले लिया हमने थ्री, तो टू इंटू थ्री क्या आएगा, सिक्स आएगा। और सिक्स जो है वो हमारा टू से भी ग्रेटर होता है और थ्री से भी ग्रेटर होता है, होता है ना। तो यहाँ पे इसीलिए वही चीज़ लिखी है। तो यहाँ पे हमने देखा कि डी एम इंटू एन ये ग्रेटर देन इक्वल होगा डी एम से और डी एन से। तो पहली कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन क्या है कि for any m comma n belongs to Z n is not equal to zero there exist q comma r belongs to Z such that m is equals to n into q plus r. ये क्या होता है हमारा डिवीजन एल्गोरिथम।
क्लास नाइन्थ में हम पढ़ते हैं या फिर क्लास टेंथ में पढ़ते होंगे, ठीक है। तो ये वही चीज़ है जहाँ पर हमारा आर क्या होता है, ये ये हमारा रिमाइंडर होता है, मॉड आर लेस देन होता है मॉड बी के। बेसिकली यहाँ पे जो बी है वो हमारा क्या है, एन है, तो हम इसको एन लिख सकते हैं, मॉड एन, और इसी को हमने लिख लिया कि डी आर जो है वो लेस देन होगा डी एन के। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई करेगा, तो ये इम्प्लाई करेगा Z is in E D Euclidean domain. दूसरा क्या है हमारा जेड आई, तो जेड आई के लिए हमने फंक्शन किस तरह से डिफाइन किया है यहाँ पे, D A plus I B is equals to A square plus B square, जहाँ पे डी हमारा कहाँ से कहाँ है, Z I minus singleton zero से एन यूनियन सिंगलटन ज़ीरो। तो ये भी हमारा क्या होगा, ये दो कंडीशन सेटिस्फाई करेगा, पहली और दूसरी, और तब हम कहेंगे कि ये जेड आई भी जो है वो क्या है, Euclidean domain है। तो इसको आप अपने आप अकेले कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।